Hello to everyone. In this video we are going to discuss about the techniques of evaluation. In this video we will discuss only about the oral test and the written test. So let's start with the oral test. देखो oral test है, नाम से ही पता चल रहा है ओरल मतलब बोल के आपको जवाब देना रहता है। वहीं पे कोई पेन पेपर का यूज नहीं होता है। जैसे आप अपने प्रैक्टिकल एग्जाम पे देखे होंगे एट the end पे तो टीचर क्या करते हैं, आपके प्रैक्टिकल के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछते हैं और वहीं पे आपको कोई पेन पेपर का यूज नहीं होता है, बस आपको बोल के अपना जवाब देना रहता है। टीचर भी बोल के क्वेश्चन पूछते हैं और आपको अपना जवाब भी बोल के ही देना रहता है। वो होता है आपका oral test. तो ये करते क्यों है स्कूल पे? It's an opportunity for you to demonstrate your knowledge. ये बच्चों को एक अपॉर्चुनिटी दिया जाता है ताकि बच्चे अपना नॉलेज, अपना स्पीकिंग स्किल, अपना प्रेजेंटेशन स्किल दिखा पाएँ अपने टीचर को। As well as your ability to communicate. आप अपना जो कम्युनिकेशन स्किल है वो टीचर को दिखा पाएँ, वो ये oral test ये आपको एक अपॉर्चुनिटी देता है। और टीचर भी आपका स्पीकिंग स्किल कितना अच्छा है, आपका कम्युनिकेशन स्किल कितना है अच्छा है, आपका प्रेजेंटेशन स्किल कितना अच्छा है, वो oral test के ज़रिए ही वो पता लगाते हैं। Okay, they can also be good practice for job interview. देखो आज आप कोई भी प्रोफेशन पे चले जाओ, एट the end पे आपको इंटरव्यू देना ही रहता है, तो वहीं पे आपको कोई प्रॉब्लम ना आए इसीलिए स्कूल और कॉलेज पे oral test करते हैं, क्योंकि जॉब जो इंटरव्यू होता है वहीं पे oral test ही होता है, तो वहीं पे कोई प्रॉब्लम ना आए इसीलिए स्कूल और कॉलेज पे ये oral test करते हैं। Then है the exam can be formal और इनफॉर्मल। Oral test formal भी होते हैं और इनफॉर्मल भी होते हैं। देखो ज़्यादातर हमें फॉर्मल टेस्ट ही लेना चाहिए अपने स्कूल और कॉलेज पे, क्योंकि जो जॉब इंटरव्यू होते हैं वहीं पे फॉर्मल oral test ही होते हैं, तो वहीं पे कोई कुछ प्रॉब्लम ना आए इसलिए स्कूल और कॉलेज पे फॉर्मल oral test ही कराना चाहिए। Okay, for both type you must listen carefully to the question and answer directly. Formal oral test हो या इनफॉर्मल oral test हो, दोनों में आपको एक बात ध्यान रखना है कि टीचर जो बोल रहे हैं उसको ध्यान से सुनो और जो भी क्वेश्चन पूछ रहे हैं उसको डायरेक्ट आंसर दो। ऐसा नहीं कि वो कुछ पूछ रहे हैं और आप घुमा फिरा के आंसर दे रहे हैं। ओके, then है आपका फॉर्मल टेस्ट। देखो फॉर्मल टेस्ट क्या होता है, follow a list of question in a prepare format. जो आपके जो जॉब इंटरव्यू होते हैं वो आपका फॉर्मल oral test होता है, वहीं पे किसको क्या पूछना रहता है वो पहले से ही क्वेश्चन प्रिपेयर किया जाता है। ओके, तो फॉर्मल टेस्ट पे ही ऐसे मतलब प्रिपरेशन फॉर्म का क्वेश्चन रहता है। The criteria for evaluation are usually set in a right और रॉन्ग फॉर्मेट। देखो फॉर्मल oral test पे जो भी आपको क्वेश्चन पूछते हैं वो ज़्यादातर मतलब बहुत कम उसका आंसर होता है, दो या तीन लाइन पे ही उसका आंसर ख़त्म हो जाता है, वैसे वाला ही क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। मतलब वहीं पे ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं पूछेंगे जिसका आंसर मतलब पंद्रह मिनट दस मिनट तक आप देते रहें, वहीं पे ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल पूछा नहीं जाता है। वहीं पे ज़्यादातर राइट और रॉन्ग, जैसे मतलब आपको कोई क्वेश्चन पूछती है जिसका आंसर मतलब हाँ या ना, जैसे ये, हाँ ये सही है या गलत है, बस इतना से ही वो आंसर ख़त्म हो जाएगा। और अगर भी ऐसा कुछ लंबा आंसर पूछे तो वहीं पे दो या तीन ही उसका लाइन का आंसर होता है, ज़्यादा बड़ा वाला जिसका आंसर होगा वहीं पे वैसे वाले क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। And for this type of exam if you wish to add related और qualified information ask permission first as a courtesy. देखो अगर आपके मतलब आपका फॉर्मल oral test है और आपसे कोई कुछ पूछ रहा है और उसके रिलेटेड आपको और इन्फॉर्मेशन पता है तो आप क्या उनको पहले परमिशन मांगो कि इस टॉपिक के बारे पे मुझे और इन्फॉर्मेशन पता है, क्या मैं बोलूँ? अगर वो हाँ बोले तब उसके बारे पे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दो। पर ज़्यादातर आप ट्राई करना कि उसका आंसर दो या तीन लाइन पे ख़त्म हो जाना चाहिए, ओके। ज़्यादा अगर आंसर बोलोगे तो वो लोग भी मतलब वो चिड़चिड़े टाइप के हो जाते हैं, तो वैसे वाले आंसर मत देना, ओके। अगर भी बोलना चाहते हो तो पहले उनसे परमिशन मांगो। Then है इनफॉर्मल oral test. देखो इनफॉर्मल oral test क्या होते हैं, are more open and your responses are usually longer. आपका जो आंसर होता है मतलब आपका जो रेस्पॉन्स होता है वो क्वेश्चन के प्रति वो थोड़ा लंबा होता है। यहीं पे कोई राइट और रॉन्ग का कॉन्सेप्ट नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई क्वेश्चन पूछेंगे और उसका आंसर हाँ या ना पे आप जवाब दे पाओगे, वैसे वाले क्वेश्चन वहीं पे नहीं पूछे जाते हैं। वहीं पे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जहाँ पे आपका आंसर थोड़ा लंबा होता है। जैसे आपको कोई प्रॉब्लम सॉल्व का क्वेश्चन दे दिए, कोई डिसीजन मेकिंग का कोई क्वेश्चन दे दिए, तो वहीं पे क्या होता है आपका आंसर थोड़ा लंबा होता है, तो वहीं पे ऐसे वाले ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वो आपके इनफॉर्मल टेस्ट पे ही आते हैं। Then देखो oral test are of two types, क्या क्या है, the test of oral comprehension and the test of speaking. देखो टेस्ट ऑफ ओरल कंप्रीहेंशन ध्यान से समझो, ओरल कंप्रीहेंशन मतलब क्या है, कंप्रीहेंशन मतलब समझना, ओरल मतलब क्या, जो टीचर कुछ बोल रहे हैं, जैसे आपको इंटरव्यू देने गए हैं और जो आपके इंटरव्यू ले रहे हैं वो कुछ बोल रहे हैं, तो आपको उस लैंग्वेज स्पोकन फॉर्म में कितना समझ पा रहे हो, वो होता है आपका ओरल कंप्रीहेंशन। और एक बार बोलूँ ध्यान से समझो, oral comprehension is the ability to understand a language in spoken form. मतलब जो कुछ बोल रहे हैं वो आपको कितना समझ पा रहे हो, वो होता है ओरल कंप्रीहेंशन। देखो जो, जो छोटे बच्चे होते हैं वहीं पे टीचर जनरली पूछते हैं कि अपना कान पक-, पकड़ो, अपना नाक पकड़ो, अपना हेयर को पकड़ो, तो वहीं पे आपका ओरल कंप्रीहेंशन ही टेस्ट करते हैं आपके टीचर कि जो टीचर जो बोल रहा है कि अपना कान पकड़ो, अपना नाक पकड़ो, तो वो कितना बच्चा समझ रहा है, वो जो टीचर जो बोल रहे हैं स्पोकन फॉर्म पे वो बच्चा कितना समझ रहा है, उसको कितना अंडरस्टैंड कर रहा है, वो होता है आपका टेस्ट ऑफ ओरल कंप्रीहेंशन। वो जो बोलते हैं ना कि हाथ पकड़ो कान पकड़ो, वो आपका ओरल कंप्रीहेंशन ही टेस्ट करते रहते हैं। देखो यहीं पे बहुत ही जनरल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे आपके पापा कौन हैं, अम, आपके पापा क्या काम करते हैं, आपके घर पे हॉस-, आपके गांव पे या जहाँ पे रह रहे हो वहीं पे हॉस्पिटल कहाँ पे है। तो यहीं पे क्या कर रहे हैं, आप कितना ये एक लाइन को समझ पा रहे हो और वो समझ के कैसे आंसर दे रहे हो, वो वाला ही होता है।
देखो यहीं पे people are asked to respond a series of direction. बहुत सारे मतलब डायरेक्शन टाइप का भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे आपका लेफ्ट हैंड पकड़ो, shield your eyes from the sunlight, तो ऐसे वाले ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जहाँ पे आपका ओरल जो कंप्रीहेंशन है वो टेस्ट किया जा सके। देन है the teachers pick a few sentence and ask simple question on them. जैसे टीचर और भी कुछ कर सकते हैं, जैसे एक स्टोरी बोल दे या चार पांच लाइन का कोई सेंटेंस बोल दे और वो सेंटेंस से ही आपको क्वेश्चन पूछेंगे। अगर देखो एक बच्चा अगर अच्छे से अगर समझ पाया तो वो ही जवाब दे पाएगा, अगर वो समझ नहीं पा रहा होगा तो वो जवाब नहीं दे पाएगा। तो वहीं पे आपका ओरल कंप्रीहेंशन टेस्ट करते हैं। देन है आपका, देखो यहीं पे ये बोल रहा है कि people may be ask question and required to tick one out of the four suggested answer on their answer sheet. जैसे आपको कोई छोटा सा स्टोरी दे दिए और वहीं से आपको कोई क्वेश्चन पूछेंगे, वहीं पे चार या पांच ऐसे आंसर दिए जाते हैं सजेस्टेड आंसर, और वहीं पे आपको एक टिक करना रहता है। ऐसे वाले क्वेश्चन भी आते हैं जिस पे आपका ओरल कंप्रीहेंशन टेस्ट किया जाता है। देन है टेस्ट ऑफ स्पीकिंग। आपका स्पीकिंग पावर कैसा है ये टेस्ट करते हैं। और कैसे टेस्ट करेंगे, जैसे आपके टीचर आपके आपके बारे पे कुछ पूछे कि आप सुबह कितना बजे उठते हो, लंच कितना बजे करते हो, क्या आज आप लंच किए हो, तो वहीं पे आपका स्पीकिंग पावर टेस्ट किया जाता है। जैसे और भी है, आ, देखो the teacher refers to a section of picture and people describe it. आपको एक पिक्चर दे देंगे, जैसे यहीं पे एक विलेज का अगर मतलब पिक्चर है तो आपको बोलेंगे कि ये विलेज के बारे में जो भी आप समझ रहे हो उसको आप मतलब बोलो। तो वहीं पे क्या होता है, आपका स्पीकिंग एबिलिटी टेस्ट किया जाता है। देखो पिक्चर पे तो ऑलरेडी सब कुछ है, वहीं पे ज़्यादा कुछ समझना नहीं रहता है, बस वहीं पे आपको देख के बोलना है, वहीं पे आपका स्पीकिंग एबिलिटी ही टेस्ट किया जाता है। The people are asked to narrate a story और एन एक्सीडेंट। अगर आपको आपके टीचर बोल रहे हैं कोई अपने जीवन का कोई किस्सा सुनाओ, कोई स्टोरी सुनाओ, तो वहीं पे आपका जो स्पीकिंग स्किल है वो वाला टेस्ट करते हैं आपके टीचर। देन है आपका benefits of oral test. Oral test का बेनिफिट क्या है, एनकरेजेस इन डेप्थ प्रिपरेशन। देखो the unique anxiety associated with public speaking and testing can provide a powerful impetus for student for preparation, especially because because good oral examination question will center on synthesis and overall evaluation of material. देखो यहीं पे ये बोल रहा है कि जो बहुत सारे बच्चों को पब्लिक फियरेंस होता है, एक एंजाइटी होता है कि मतलब बहुत सारे अगर लोग होंगे तो वहीं पे बोल नहीं पाते हैं, तो वो डर को दूर भगाने के लिए भी oral test किया जाता है। और अगर आपके स्कूल और कॉलेज पे oral test अगर कर रहे हैं तो, तो जो बच्चों का जो डर होता है वो दूर हो जाता है।
क्योंकि आजकल कोई भी प्रोफेशन पे चले जाओ वहीं पे इंटरव्यू होता ही होता है, तो वहीं पे आपको डर ना हो, वहीं पे आपका कोई प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए स्कूल और कॉलेज पे आपका oral test किया जाता है। Then है डिमांड्स डिफरेंट स्किल। देखो ये जो बोलते हैं ना, एक कहावत है कि एक तीर दो निशाना, तो देखो नाम ऐसे बोला जाता है कि oral test, पर वहीं पे आपका बहुत सारे स्किल का टेस्ट किया जाता है, जैसे आपका communication skill, presentation skill, speaking skill, आप अपना नॉलेज को कितने अच्छे से डेमोन्स्ट्रेट कर पा रहे हो, बहुत सारे स्किल का वहीं पे डिमांड किया जाता है। मतलब एक होता है एक oral test, पर वहीं पे बहुत सारे स्किल का टेस्ट हो जाता है। Then है valuable practice for future professional activity. देखो पहले से भी मैं ये लाइन बोल चुकी हूँ कि जो आप फ्यूचर पे जो प्रोफेशन करोगे, क्योंकि आजकल सभी प्रोफेशन पे एक एक इंटरव्यू लिया जाता है, तो वो फ्यूचर प्रोफेशन पे कोई प्रॉब्लम ना आए, इसीलिए ये जो स्कूल और कॉलेज पे जो oral test किए जाते हैं ना, ये एक प्रिपरेशन है ताकि वहीं पे कोई प्रॉब्लम ना आए। ओके, then है आपका difficulty in oral testing. Oral testing का डिफ़िकल्टी क्या है? देखो written test पे क्या होता है, एक बार पे आप मतलब एक दो घंटे पे आप दो सौ तीन सौ बच्चों का आप टेस्ट ले सकते हो, पर oral test पे क्या होता है, मतलब एक एक करके मतलब बच्चे आते हैं, मतलब टीचर को भी एक थकान टाइप का लगता है, क्योंकि जब भी oral test होता है मतलब पाँच छः घंटा लगता है, क्योंकि हर एक क्लास पे ज़्यादातर तीस या चालीस बच्चे तो होते ही हैं, तो एक एक बच्चे को एटलीस्ट पाँच छः मिनट में अगर लेंगे तो एटलीस्ट छः पाँच छः घंटा तो लग ही जाएगा। पर पाँच छः घंटे पे अगर आप written test करोगे तो आप बहुत सारे बच्चों का एक ही साथ टेस्ट ले लोगे। पर oral test का यही एक ही डिसएडवांटेजेस है कि मतलब ये थोड़ा टाइम टेकिंग है, बहुत टाइम लगता है इसको टेस्ट मतलब ये oral test के लिए। Then है आपका written test. देखो written test नाम से पता चल रहा है, यहीं पे आपका पेन पेपर यूज होगा, मतलब जो आप एग्ज़ाम देते हो मतलब क्वेश्चन दिया जाता है आपको, रिटन फॉर्म पे आपको आंसर देना रहता है। Okay, the written test test the following ability. जो written test जो होता है वो किस किस एबिलिटी का टेस्ट करता है। देखो पहला है हमारा वोकैबुलरी। वोकैबुलरी मतलब सबको पता होगा, जो शब्द भंडार, आपको एक लैंग्वेज का कितना वर्ड्स पता है वो होता है आपकी वोकैबुलरी। अगर आपको एक लैंग्वेज का बहुत सारा वर्ड्स पता है तो मैं बोलूँगी आपकी वोकैबुलरी बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप आज कल कोई भी मतलब कोई लैंग्वेज अगर सीखना चाहते हो वहीं पे वोकैबुलरी सिखाते हैं। अगर आप कोई स्पोकन English कोर्स अगर किए होंगे तो वो वैसे वाले बच्चों को पता होगा कि वहीं पे वोकैबुलरी सिखाते हैं। अगर आपको शब्द पता होंगे तो आप उस लैंग्वेज को अच्छे से बोल पाओगे, इसलिए वोकैबुलरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, और ऐसा नहीं कि वोकैबुलरी सिर्फ English पे होता है, हर एक लैंग्वेज पे होता है वोकैबुलरी। ओके, देखो तो देखो वोकैबुलरी पे क्या क्या टेस्ट करते हैं कि जैसे आपको कुछ वर्ड बोल दिए, उसको मीनिंग आता है या नहीं उसका, वो भी टेस्ट करते हैं। उसको कैसे यूज करना है वो भी पता रहना चाहिए। Word building, spelling and punctuation, वो सारे आपके वोकैबुलरी पे जाते हैं। जैसे आपको सपोज एक वर्ड्स पता है और आपको उसका मीनिंग नहीं पता, उसको कैसे यूज करते हैं वो नहीं पता, तो फ़ायदा भी नहीं है उस वर्ड्स को सीखने का। तो वही सारा ही written test पे टेस्ट करते हैं टीचर। Then है आपका स्ट्रक्चर, आप कैसे स्ट्रक्चर बना रहे हो। बहुत सारे बच्चे ऐसे प्रेजेंट टेंस में बोलते रहेंगे पर पास्ट वाला वर्ड यूज़ कर देते हैं। जैसे आपका वॉच है वो आपका पास्ट टेंस पे ही यूज़ करते हैं, पर बहुत सारे बच्चे वॉच को भी प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस पे यूज़ करते हैं। तो आपका जो सेंटेंस स्ट्रक्चर है वो कैसा है वो भी आपका Written test पे ही पता चलता है। देन आपका है कंप्रीहेंशन ऑफ वर्ड्स। कंप्रीहेंशन मतलब समझना, वर्ड्स को आप कितना अच्छे से समझ रहे हो। अगर आप अगर वर्ड्स को अगर अच्छे से समझोगे तो उसका अच्छा स्ट्रक्चर बनाओगे, तो वो भी टेस्ट किया जाता है Written test पे। देन है आपका कंपोजिशन एंड ट्रांसलेशन। देखो हम लोग बारी बारी करके सबको पढ़ेंगे। तो पहला हो हम लोग पढ़ेंगे वोकेबलरी का टेस्ट। तो देखो वोकेबलरी का मतलब मीनिंग तो आपको सबको पता चल ही चुका होगा कि वोकेबलरी मतलब होता है शब्द। ओके, जैसे यहीं पे देखो वोकेबलरी कैसे मैं टेस्ट करूँगी आपका वोकेबलरी का, वो फिर मीनिंग है, एक वर्ड का आपको मीनिंग पता है या नहीं वो मैं कैसे आपको टेस्ट करूँगी। Put in pairs words and phrases of similar meaning from the list. जैसे मैं आपको बहुत सारा वर्ड्स दे दूँगी, देखो यहीं पे जैसे बहुत सारा वर्ड्स है और मैं बोलूँगी जो जो सिमिलर है वो आप एक करके लिखो। जैसे देखो यहीं पे है ब्रेकफास्ट, सबको पता है ब्रेकफास्ट मतलब सुबह का जो हम लोग नाश्ता करते हैं। तो अगर एक बच्चा को अगर पता होगा कि ब्रेकफास्ट का मतलब होता है नाश्ता, तो वो ऐसे लिखेगा ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट, यहीं पे हाइफन या ऐसे कुछ दे के यहीं पे लिखेगा मॉर्निंग मील। ओके, तो देखो यहीं से टीचर मतलब पता लगा सकेंगे कि अच्छा इस वाले बच्चे को ब्रेकफास्ट का मीनिंग पता है। ओके, जैसे यहीं पे देखो है और एक एग्जांपल है मेंट। मेंट का मतलब होता है रिपेयर। ओके, ऐसे करके भी आपके टीचर आपकी वोकेबलरी मीनिंग को टेस्ट करेंगे। देन है write four words belonging to the class of each of the following. जैसे आपके टीचर कुछ वर्ड्स दे दिए, जैसे बोल दिए एनिमल्स, तो एनिमल्स के कैटेगरी पे क्या क्या जाते हैं आपको चार वर्ड्स लिखना है। जैसे एनिमल्स की कैटेगरी पे आपके लायन जाते हैं, डियर जाते हैं, जिराफ जाते हैं, एलिफेंट जाते हैं। तो ब-, तो जो बच्चों का एनिमल्स का मीनिंग पता होगा कि अच्छा एनिमल्स के कैटेगरी पे ये ये आते हैं, तो वो ही बोल पाएगा। तो यहीं पे भी आपके वोकेबलरी मीनिंग को टेस्ट करते हैं आपके टीचर। जैसे आपका हो गया बर्ड्स, बर्ड्स के अंडर आप लिख पाओगे कि पिजन आते हैं, क्रो आते हैं। फर्नीचर के अंडर आप चेयर, टेबल, बेड, ऐसे ही मतलब होगा आपका। ओके, देन है थर्ड आपका to classify words underline what is not suitable. आपके टीचर ऐसे बहुत सारे ऐसे वर्ड्स दे देंगे और वहीं पे जो ऑड होगा वो आपको मतलब गो, गोला करना है या ऐसे वहीं पे टिक करना होता है। तो देखो यहीं पे जो पेन है, पेपर है, पेंसिल है, शुगर है, तो देखो पेन, पेपर ये वाले आप पेंसिल जो है होते हैं ये आपके क्लासरूम पे यूज होते हैं, पर शुगर क्या है ये आपका एक खाने वाला चीज़ होता है, ये आपके किचन पे होते हैं। तो देखो जो बच्चों का शुगर का मीनिंग पता होगा वो ही सिर्फ शुगर को ऑड करेगा, मतलब एक ऐसे टिक करेगा। जो बच्चों को शुगर का मीनिंग ही नहीं पता वो शुगर को टिक नहीं करेगा, उसको लगेगा अरे यार सब कुछ तो सेम है, सबका तो स्पेलिंग ठीक है, मतलब वो कुछ दूसरा दूसरा ही सोचेगा।
जैसे यहीं पे है काओ, मैंगो, ऑरेंज, बनाना, तो यहीं पे क्या होगा आपका काओ, क्योंकि ये एक एनिमल है और ये सारे क्या हैं आपके खाने वाले चीज़ हैं। देन है यूज ऑफ वर्ड्स, आप वर्ड्स को कैसे यूज़ कर रहे हो, मतलब आपको एक अगर वर्ड्स पता है तो उसको यूज़ करने आता है या नहीं, वो टीचर कैसे पता लगाएंगे। देखो आपका the, which of the words can take the before it, ऐसे यही में कौन कौन से वर्ड हैं जिसके आगे द लग सकता है। तो देखो द रामायण होगा पर द आयरन नहीं होगा। अगर एक बच्चा अगर द आयरन अगर बोल रहा है, इसका मतलब उसको आयरन वर्ड यूज़ करना नहीं आता है। ओके, ऐसे करके भी आपके टीचर आपका टेस्ट ले सकते हैं। पुट ए फ्यू और ए लिटिल, मतलब ये जो वर्ड्स हैं इसके आगे फ्यू या लिटिल लगाओ। जैसे देखो फ्यू मिल्क नहीं होता है, लिटिल मिल्क होता है। अगर एक बच्चा फ्यू मिल्क बोला है, इसका मतलब उसको मिल्क वर्ड यूज़ करना नहीं आता है। मैंगोज, मैंगोज के आगे भी फ्यू मैंगोज होगा, लिटिल मैंगोज नहीं होगा। देन देखो चेंज इनटू नेगेटिव, ये जो सेंटेंस है आपको नेगेटिव सेंटेंस पे यू-, अ, मतलब बोलना है। जैसे he came in the evening, तो यहीं पे क्या होगा, he does not came in the evening. Okay, आपको ऐसे नेगेटिव सेंटेंस बनाना है। देन है आपका fill in the blanks with suitable words from the list. तो देखो ही क्या होगा यहीं पे, stole my pen, the this spoon is made up of steel. तो देखो जिस वाले बच्चों को अगर पता होगा कि किस वर्ड को कैसे यूज करना है, वो ही ये वाले जो क्वेश्चन है इसको लिख पाएगा अच्छे से। देन आपका वर्ड बिल्डिंग, वर्ड बिल्डिंग मतलब आपको इसका एडजेक्टिव बनाना है, जैसे ब्लड, डे हो गया, इसका, इन सारे का एडजेक्टिव बनाना है। देन है make verbs from dark, full, long, sweet, make nouns from डेक्स। तो देखो सभी के में आप एक मतलब एक नोटिस कर पा रहे होगे, जैसे आपका यूज ऑफ वर्ड्स है, यहीं पे देखो बहुत सारे हैं, तो आपको जितना वर्ड मतलब याद हो पाएगा हर एक में दो तीन दो तीन करके लिख लेना। ओके, एक एक मत लिखना, आंसर आपका बहुत शॉर्ट हो जाएगा। तो दो तीन याद करना। ओके, सारा याद करना कोई ज़रूरी नहीं है, दो तीन लिख के आना। जैसे फिल इन द ब्लैंक्स पे आप दो वर्ड भी मतलब दो क्वेश्चन भी आप लिख सकते हो। वर्ड बिल्डिंग पे अगर आप एडजेक्टिव और अगर वर्ब्स भी अगर लिख लिए तो नाउन लिखना कोई ज़रूरी नहीं होगा। ओके, जैसे नाउन एबल का क्या होगा, एबिलिटी। ओके, यहीं पे आपको आंसर तो लिखना नहीं है, बस आपको ऐसे क्वेश्चन फॉर्मेट पे ही लिखना है। देन द है आपका स्पेलिंग और एंड पंक्चुएशन। Written test पे आपका स्पेलिंग और पंक्चुएशन भी टेस्ट किया जाता है कि कहाँ पे आप कॉमा लगा रहे हो, कहाँ पे आप फुल स्टॉप लगा रहे हो, वो भी टेस्ट किया जाता है। देखना आप छोटे वाले बच्चे जो होते हैं ऐसे कुछ अगर सेंटेंस लिख लिए और वहीं पे अगर फुल स्टॉप नहीं दिए तो वहीं पे हाफ मार्क्स कट हो जाता है। तो आपके Written test पे ही वो टीचर आपको पता लगा सकते हैं, क्योंकि स्पोकन फॉर्म पे तो आप नहीं बोलोगे ना कि मतलब ऐसे कुछ सेंटेंस बोलोगे और वहीं पे फुल स्टॉप, ऐसे तो नहीं बोलोगे। तो वो जो आपका पंक्चुएशन होता है, स्पेलिंग होता है, वो सारे आपके Written test पे ही टीचर पता लगाते हैं।
दे, देखो जैसे give the past form of dash, allot का क्या होगा, अलॉटेड होगा, बैक का क्या होगा, पिन का क्या होगा। Then है आपका मिसिंग लेटर, यहीं पे आपको देखो स्पेलिंग टेस्ट हो रहा है, आई ई लगाना है या ई आई। देखो यहीं पे आपका जो री है यहीं पे ऐसे वाला होगा, थीफ पे आपका होगा आई ई। देखो यहीं पे देखो आपका स्पेलिंग टेस्ट कर रहे हैं आपके टीचर। Then है स्ट्रक्चर, आप कैस कैसे करके स्ट्रक्चर बना रहे हो, मतलब कैसे करके आप अपना सेंटेंस बना रहे हो, वो आपके Written test पे ही आपके टीचर आपका पता करते हैं। जैसे यहीं पे देखो लिखा हुआ है neither of the boys dash, was होगा या वेर होगा। देखो ये सारे Written test से ही आपके टीचर आपका पता लगाएँगे कि आप कितने अच्छे हो English पे। Then देखो आपका है रीडिंग कंप्रीहेंशन। तो देखो एग्ज़ाम पे ऐसे वाला जो स्टोरी है, आप कुछ भी स्टोरी लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि यही वाला ही स्टोरी लिखोगे। और अगर अगर आपका टाइम बहुत ही शॉर्ट है, मतलब सिर्फ रीडिंग कंप्रीहेंशन आप हेडिंग दे दो और वहीं पे लिख लो कि मतलब कि टीचर हमको एक पैसेज देते हैं और उस पैसेज के अंडर हमको कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, ओके। आप इतना बस भी अगर लिख सकते हो, अगर आपका टाइम अगर बहुत कम है और अगर थोड़ा टाइम अगर है तो छोटा वाला कुछ भी स्टोरी बना लेना और वहीं से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछ के ऐसे आंसर करके ऐसे डेस्क डेस्क कर देना, okay. I think reading comprehension सबको समझ में आया होगा कि मतलब एक स्टोरी दे देंगे और उस स्टोरी के रिलेटेड आपको कुछ क्वेश्चन पूछते हैं। तो देखो ऐसे वाले सिर्फ Written test पे ही किया जाता है, oral test पे ऐसे नहीं करते हैं। Then देखो कंपोजिशन, कंपोजिशन क्या है, आप कितना एक आंसर को एक्सप्रेस कर पा रहे हो। जैसे आप कोई लेटर दे दिए, वहीं पे क्या होता है आप मतलब अपना एक्सप्रेस करते हो, अपना एक्सप्रेस रिटन फॉर्म पे करते हो, तो वो आपके Written test के ही अंडर पे जाते हैं। जैसे आपको कुछ की वर्ड दे देंगे, मतलब कुछ कुछ वर्ड दे देंगे और उस वर्ड से ही आपको एक स्टोरी बनाना होता है, तो वो सारे Written test के अंडर ही जाते हैं। Writing letters to friend, writing application, यहीं पे देखो आपका सिर्फ एक्सप्रेशन ही चेक होता है। Then है आपका नेक्स्ट है ट्रांसलेशन, मतलब translation from English into the mother tongue is a test in comprehension. आपको जैसे एक स्टोरी पढ़ा दी और वही वो जो स्टोरी है आपको अपनी मदर टंग पे, मतलब अपनी मातृभाषा पे ही उसको बोलना है, वही वो सारे Written test के अंडर ही जाते हैं, ओके। I hope कि ये वाला आपको समझ में आया होगा। देखो और एक बार मैं समझा रही हूँ, oral test पे क्या होता है, एक समरी टाइप का मैं समझा रही हूँ। देखो टेक्निक्स ऑफ इवैल्यूएशन पे बहुत सारे हैं, इस वाले वीडियो पे सिर्फ हम लोग oral test और Written test ही पढ़े। Oral test पे क्या कर रहे हैं, मतलब बच्चे, मतलब बच्चों को जो मतलब बोल के आंसर देना रहता है, वहीं पे आपका स्पोकन फॉर्म पे ही आंसर आपको देना रहता है, ओके। वहीं पे हम लोग पढ़े कि एक फॉर्मल टेस्ट होता है और एक इनफॉर्मल oral test होता है। और एक चीज़ हम लोग पढ़े कि oral test दो टाइप के होते हैं, टेस्ट ऑफ ओरल कंप्रीहेंशन और एक test, test of speaking. Oral comprehension पे हम लोग को मतलब जैसे अपना कान पकड़ो, हाथ पकड़ो, मतलब वैसे टाइप का क्वेश्चन पूछते हैं। और जो स्पीकिंग होता है वहीं पे थोड़ा मतलब आप सुबह कितना बजे उठे, मतलब आपके बारे पे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर हम लोग पढ़े बेनिफिट्स ऑफ oral test, तो वहीं पे तीन चार पॉइंट थे वो वाला लिखना और जो डिसएडवांटेजेस है वो वाला भी लिखना। ये सारे आपके oral test के अंडर जाते हैं। Written test पे हम लोग क्या पढ़े, Written test पे टीचर आपका क्या क्या टेस्ट करते हैं, आपकी वोकेबलरी टेस्ट करते हैं। देखो वोकेबलरी के अंडर पाँच पॉइंट है, आपकी मीनिंग है, यूज है, स्पेलिंग है, पंक्चुएशन है, वर्ड बिल्डिंग है। तो वोकेबलरी थोड़ा बड़ा टॉपिक है। फिर हम लोग क्या किए कि आप कैस किस तरह से सेंटेंस बना रहे हो, आपका सेंटेंस का स्ट्रक्चर कैसा है, वो भी आपके Written test के अंडर ही आते हैं। और हम लोग पढ़े थे कंप्रीहेंशन ऑफ वर्ड, मतलब कितना वर्ड्स को आप अच्छे से समझ रहे हो, वो वाला भी आपके Written test के अंडर ही जाते हैं। Then हम लोग पढ़े थे कंपोजिशन, कि आपके एक्सप्रेशन भी चेक होता है। Then हम लोग लास्ट पे पढ़े ट्रांसलेशन। ओके, I hope कि आपको समझ में आया होगा शायद सब कुछ। So thank you.